हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पाठ तीन, जादू, वाचन पढ़ो और समझो। बच्चों, ये किसका चित्र है? ये बांसुरी का चित्र है। आपको कुछ मालूम है बांसुरी के बारे में? कौन से भगवान हैं जो बांसुरी बजाते हैं? सही, कृष्ण भगवान जी। वो बांसुरी बहुत मीठी बजाते थे। उनकी बांसुरी के धुन में सब लोग मन मुग्ध हो जाते थे और सब उनकी संगीत में डूब जाते थे। चलो तो आज हम पाठ तीन जादू पढ़ेंगे, ठीक है? देवपुर का राजा कर्मसेन न्यायप्रिय था। बच्चों, देवपुर का जो राजा था कर्मसेन, वो बहुत न्यायप्रिय राजा था, परंतु उससे गीत संगीत में कोई रुचि नहीं थी। ये जो देवपुर का राजा था कर्मसेन, ये न्यायप्रिय तो था, लेकिन उसको संगीत में, गीत संगीत में कोई रुचि नहीं थी। उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, कोई इंटरेस्ट नहीं था उसे, उसमें कोई रुचि नहीं थी। अतः राज्य में गाने बजाने की मनाही थी, क्योंकि राजा को संगीत में कोई रुचि नहीं थी, तो इसलिए राजा ने क्या कर दिया था कि राज्य में कोई भी गाना बजाएगा नहीं। गाने की और बजाने की राज्य में मनाही थी। कोई भी व्यक्ति गाना बजा नहीं सकता था, गाना गा नहीं सकता था। उसी राज्य में सत्यजीत नाम का पढ़ा लिखा बांसुरी बजाने में कुशल एक युवक था। लेकिन वो राजा के ही राज्य में एक युवक था जिसका नाम सत्यजीत था। उस युवक का नाम क्या था? सत्यजीत। और जो सत्यजीत नाम का युवक था वो बहुत पढ़ा लिखा था और उसे बाजू बांसुरी बजाने में कुशल था। वो बांसुरी बहुत अच्छे से बजाता था। ये देखो बच्चों, ये युवक है, इसका नाम सत्यजीत है। ये बहुत पढ़ा लिखा युवक है और इसे बांसुरी बजाने में कौशल्य प्राप्त है। ये बहुत अच्छा बांसुरी बजाता है बच्चों। ठीक है, चलो आगे देखते हैं।
एक दिन जंगल में पेड़ के नीचे बैठकर वह बांसुरी बजाने वाला ही था कि उसे एक घुड़सवार आता दिखाई दिया। एक दिन जंगल में बैठकर बच्चों वो बांसुरी बजाने ही जा रहा था। जंगल में ऐसे बैठा था तो वो सोचा चलो मैं बांसुरी बजा लेता हूँ। और वो जैसे ही बांसुरी बजाने वाला था वैसे ही उसको एक घुड़सवार आता दिखाई दिया। घुड़सवार आता दिखाई दिया मतलब कोई घोड़े पर बैठकर, जो घोड़े पे बैठ के सवारी करता है ना उसको घुड़सवार बोलते हैं। तो कोई घोड़े पर बैठकर आता हुआ दिखाई दिया। अचानक घोड़े का पाँव फिसला। सत्यजीत को दूर से ही दिखाई दिया कि कोई घोड़े पे बैठकर आ रहा है। सत्यजीत उधर देख ही रहा था तो अचानक क्या होता है, घोड़े का पैर फिसल जाता है और उस पर बैठा व्यक्ति जमीन पर गिर पड़ा और बेहोश हो गया। सत्यजीत क्या देखता है कि कोई घोड़े पर बैठकर आ रहा है। अचानक वो देखता है कि घोड़े का पैर फिसल जाता है और जो व्यक्ति घोड़े पे बैठा रहता है ना बच्चों, वो नीचे जमीन पे गिर जाता है और वो बेहोश हो जाता है। उसको जरा भी होश नहीं रहता है। वे राजा कर्मसेन थे। और जो व्यक्ति घोड़े पे बैठा था ना बच्चों, और जो घोड़े से गिर गया था और बेहोश हो गया था, वो व्यक्ति राजा कर्मसेन थे। वो व्यक्ति कौन था जो घोड़े पर बैठा था? वो राजा था बच्चों, राजा कर्मसेन थे। सत्यजीत ने राजा को होश में लाने का प्रयत्न किया। जो युवक था सत्यजीत, वो राजा कैसे होश में आए उसके लिए वो प्रयत्न करने लगता है, किंतु उन्हें होश नहीं आया। सत्यजीत बहुत प्रयत्न करता है कि वो राजा को होश में लाए, लेकिन राजा होश में नहीं आ पाते हैं। सत्यजीत सोच में डूब गया। फिर वह अपनी बांसुरी निकालकर बजाने लगा। सत्यजीत वो सोचने लगा, मैं क्या करूं? फिर वो क्या करता है, अपनी बांसुरी निकालता है और उसे बजाने लगता है। उसने पहले बहुत कोशिश की कि वो राजा को होश में लाए, लेकिन राजा तो होश में ही नहीं आए। तो सत्यजीत सत्यजीत सोचता, मैं क्या करूं? फिर वो क्या करता है, अपनी बांसुरी निकालता है और उसे बजाने लगता है।
बांसुरी का मधुर संगीत पूरे वातावरण में गूंजने लगा। जब जैसे ही सत्यजीत बांसुरी बजाना शुरू करता है तो बांसुरी की इतनी मधुर आवाज़ थी, वो मधुर आवाज़ पूरे वातावरण में गूंजने गूंजने लगी। पक्षी भी उस मधुर संगीत से आसपास मंडराने लगे और जो भी पक्षी हो, पशु हो, जो भी वो मधुर ध्वनि को सुन रहा था, वो सब सत्यजीत के आसपास मंडराने लगते हैं। सभी पशु पक्षी सब वहाँ पर आकर मंडराने लगते हैं। तभी उसने देखा राजा धीरे धीरे आँखें खोल रहे हैं। फिर उस, फिर सत्यजीत क्या देखता है कि राजा भी धीरे धीरे अपनी आँखें खोल रहे हैं। सत्यजीत डरकर राजा के पाँव में गिर पड़ा। सत्यजीत देखता है कि राजा भी धीरे धीरे आँखें खोल रहे हैं तो सत्यजीत बहुत डर जाता है बच्चों कि अब तो राजा मुझे बहुत गुस्सा करेंगे, क्योंकि सत्यजीत को तो पता है कि राक राजा कर्मसेन के राज में गाना बजाना ये सब मना है। लेकिन सत्यजीत ने फिर भी बांसुरी बजाई और जैसे ही राजा धीरे धीरे आँखें खोलने लगे तो सत्यजीत बहुत डर गया। अब तो राजा मुझे बहुत सजा देंगे। वो सत्यजीत क्या करता है, डर के मारे जाकर राजा जी के पैर पे गिर पड़ता है और राजा से कहता है, सत्यजीत राजा से कहता है, नहीं, सत्यजीत डरकर राजा के पाँव में गिर पड़ा और सत्यजीत सत्यजीत डर जाता है और वो राजा के पैर में जाके गिर जाता है। राजा ने कहा, अब राजा क्या कहता है सुनो, युवक कल तुम हमारे राज दरबार में आ जाना। सत्यजीत डर के मारे राजा के पैर में गिर जाता है। तो राजा क्या कहते हैं कि युवक कल तुम हमारे दरबार में आ जाना। राजा कर्मसेन सत्यजीत को कहते हैं कि कल तुम मेरे दरबार में आ जाना। दूसरे दिन सत्यजीत डरते डरते राजा के दरबार में पहुंचा। फिर दूसरे दिन सत्यजीत बहुत डर रहा था, लेकिन बच्चों वो डरते डरते भी राजा के दरबार में गया। राजा ने कहा, तुमने कोई गलती नहीं की है। राजा सत्यजीत से कहते हैं कि सत्यजीत तुमने कोई भी गलती नहीं की है, तुम डरो मत। तुम्हारे संगीत के जादू के कारण ही आज मैं जीवित हूँ।
राजा क्या बोलते हैं? राजा सत्यजीत से बोलते हैं कि तुमने कोई गलती नहीं की है, तो बल्कि तुम्हारे संगीत के जादू के कारण ही आज मैं जीवित हूँ। आज मुझ आज मैं जो जिंदा हूँ वो तुम्हारे संगीत के जादू के कारण ही मैं जिंदा हूँ, मैं जीवित हूँ। फिर राजा ने मंत्री से कहा, फिर राजा अपने मंत्री से कहते हैं, आज से हमारे राज्य में गीत संगीत पर कोई पाबंदी नहीं होगी। फिर राजा अपने मंत्री से कहते हैं कि आज से हमारे राज्य में गीत संगीत पर कोई भी पाबंदी नहीं होगी। जो भी हमारे राज्य में पाबंदी थी वो आज से ख़त्म हो जाएगी। अब कोई भी पाबंदी गीत संगीत पर नहीं होगी। सारे राज्य में तुरंत ही यह घोषणा कर दी जाए। राजा कहते हैं अपने मंत्री से कि आज के बाद हमारे राज्य में गीत संगीत पर कोई भी पाबंदी नहीं होगी। ये घोषणा सारे राज्य में कर दी जाए। तो बच्चों, यहाँ पर हमारा ये पाठ समाप्त होता है। आपको ये पाठ कैसे लगा बच्चों? मुझे तो बहुत अच्छा लगा। ये देखो, ये युवक है सत्यजीत, और जब राजा बेहोश हो जाते हैं तो वो बांसुरी बजाने लगता है और इसकी बांसुरी की धुन सुनकर राजा होश में आ जाते हैं। देखो बच्चों, सभी पशु पक्षी उसकी बांसुरी की धुन पर उसके पास सब आ गए, क्योंकि इतनी मधुर बांसुरी बजाता था कि उसकी धुन सुनकर कोई भी अपने आप को रोक नहीं पाता है और सब उसके आसपास आ जाते हैं। तो बच्चों, ये हमारा पाठ बहुत अच्छा था। आपको ये जो पाठ मैंने पढ़ाया है, इस पाठ को आप अपने शब्दों में कहानी के रूप में अपने मम्मी पापा, छोटे भाई बहन को सुनाओ। ठीक है बच्चों? तो चलो बच्चों, अब हम इसके स्वाध्याय के प्रश्न कर लेते हैं। ठीक है, चलिए आइए। स्वाध्याय पहला, परी की कोई कहानी सुनाओ। तो बच्चों, परियों की तो बहुत सारी कहानी है। आप कोई भी कहानी पढ़ के उसे सुन लो, पढ़ो और अपने मम्मी पापा को भी सुनाओ। प्रश्न दूसरा, उत्तर दो। प्रश्न पहला क, राजा कर्मसेन के राज्य में किस बात की मनाही थी? बताओ, किस बात की मनाही थी? ये देखो, कर्मसेन राजा के राज्य में गाने बजाने की मनाही थी। किसकी मनाही थी बच्चों? गाने बजाने की मनाही थी। ये देखो, मैंने उत्तर भी लिख दिया है।
तो आप पहले ऐसे लिखना, राजा कर्मसेन के राज में। ये जो किस है, इसके जगह पे आप लिखोगे, गाने बजाने की मनाही थी। किसको हटा के लिखने का है, गाने बजाने, फिर की मनाही थी। ठीक है? तो राजा कर्मसेन के राज में किस बात की मनाही थी? राजा कर्मसेन के राज्य में गाने बजाने की मनाही थी। ख, घुड़सवार कौन था? वह कैसे गिर पड़ा? तो बच्चों, हमने यहाँ पे पढ़ा था ना, वो जो घुड़सवार गिर गया था, वो घुड़सवार कौन था? वो घुड़सवार राजा थे। ये देखो, वे राजा कर्मसेन थे, है ना? तो मैंने यहाँ पे लिखा है, घुड़सवार कौन था? घुड़सवार राजा कर्मसेन थे। कौन था? कर्मसेन थे। फिर वो दूसरा प्रश्न क्या है? वह कैसे गिर पड़ा? घोड़े के पांव फिसलने से वह गिर पड़ा। कैसे गिर पड़ा? घोड़े के पांव फिसलने से गिर पड़े। घुड़सवार कौन थे? घुड़सवार राजा कर्मसेन थे। वह कैसे गिर गए? घोड़े के पांव फिसलने से वह गिर पड़े। ठीक है, ये उत्तर है। ग, दूसरे दिन सत्यजीत कहाँ पहुंचा? तो दूसरे दिन सत्यजीत राजा के दरबार में पहुंचा, क्योंकि राजा ने यहाँ पे कहा था ना सत्यजीत को कि कल तुम मेरे दरबार में आना, है ना। ये देखो, कल तुम हम कल तुम हमारे दरबार में आ जाना। ये किसने कहा था? देखो, राजा ने कहा था युवक से कि कल तुम हमारे दरबार में आ जाना। तो प्रश्न वही है, दूसरे दिन सत्यजीत कहाँ पहुंचा? तो दूसरे दिन सत्यजीत राजा के दरबार में पहुंचा। घ, राजा ने मंत्री से क्या कहा? राजा ने मंत्री से कहा कि आज से हमारे राज्य में गाने बजाने पर कोई पाबंदी नहीं। राजा ने मंत्री से क्या कहा था कि आज के बाद हमारे राज्य में गाने बजाने पर कोई पाबंदी नहीं। ठीक है, तीसरा प्रश्न, किसी महापुरुष के बारे में पढ़ो। तो बच्चे बहुत सारे महापुरुष हैं, आपको जो अच्छे लगते हैं आप उनके बारे में पढ़िए।
चौथा, जोड़ी मिलाकर पूरा वाक्य लिखो। बच्चों, मैं अभी आपको जोड़ी मिला देती हूँ, लेकिन आपको कॉपी में जोड़ी मिलाकर पूरा वाक्य लिखना है, ठीक है? पहला है, क्या है? कर्मसेन। तो कर्मसेन कौन थे? न्यायप्रिय था। तो हम कर्मसेन की जोड़ी न्यायप्रिय से, लेकिन आप कॉपी में कैसे लिखोगे? कर्मसेन न्यायप्रिय था। पूरा वाक्य मिला के आपको लिखना है, जोड़ी बनाकर पूरा वाक्य आपको लिखना है, ठीक है? दूसरा, सत्यजीत। तो सत्यजीत कौन था? वो बांसुरी बजाने में कुशल था। तो आप दूसरा वाक्य लिखिए, सत्यजीत बांसुरी बजाने में कुशल था। मधुर संगीत। मधुर संगीत वातावरण में गूंजने लगा। जब सत्यजीत ने बांसुरी बजाना शुरू किया तो उसकी आवाज़ पूरे वातावरण में गूंजने लगी। सत्यजीत ने बांसुरी क्यों बजाई थी? क्योंकि राजा बेहोश हो गए थे। गीत संगीत पर पाबंदी नहीं होगी। तो बच्चों, जो हमने जोड़ी बनाया है, इस वाक्य को आप पूरा लिखोगे, ठीक है? पहले जोड़ी मिलाओगे और फिर पूरा वाक्य लिखोगे, ठीक है बच्चों? तो चलो हम आगे चलते हैं। पांचवा, चित्रों को देखकर वाद्यों के नाम बताओ और इनकी ध्वनि की नकल करो। तो बच्चों, मैं आपको वाद्यों के नाम बता देती हूँ। आप आप इंटरनेट पर जाकर आप उसमें डालोगे ना तबला की ध्वनि, तो उसमें तबला कैसे बजता है तो कैसे आवाज़ आता है वो आपको सुनाई पड़ेगा। अभी सिर्फ मैं वाद्यों के नाम आपको बता रही हूँ, इनकी ध्वनि आप इंटरनेट पर जाकर सुन लीजिए बच्चों, ठीक है? तो ये क्या है बच्चों? तबला। और ये क्या है बच्चों? हारमोनियम। और ये क्या है? बांसुरी। बांसुरी सत्यजीत बजाया था तभी राजा होश में आ गए थे ना। और हमारे कृष्ण भगवान जी भी बांसुरी बजाते हैं। ये क्या है? मंजीरा। जब हम पूजा आरती करते हैं ना बच्चों, तो हम मंजीरा बजाते हैं। सितार। और ये है ढोलक। जब घर में शादी ब्याह रहता है तो हम ढोलक बजाते हैं, गाना गाते हैं और सभी लोग डांस भी करते हैं। आप लोग भी करते हो ना? अभी देखो गणपति बप्पा आ रहे हैं तो सभी लोग ढोलक पर ढोलक बजाएंगे और गणपति बप्पा के भजन गाना गाएंगे, है ना?
छठा, अपनी कक्षा की सजावट कैसे करोगे, इस पर चर्चा करो। बच्चों, अगर आपको अपनी कक्षा की सजावट का काम कर दे दिया जाए तो आप क्या क्या करोगे, कैसे करोगे, इस पर आप अपने दोस्त से चर्चा करो। ठीक है बच्चों? तो बच्चों, यहाँ पर हमारा पाठशाला समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। पर अगर आप मेरी पाठशाला देखते हैं और आपने मेरी पाठशाला को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरी पाठशाला को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye.